Hello and welcome to Shalu Simpleme recipes. मैं हूं शालू और आज हम बनाएंगे papdichaatshots. मैं इसे शॉर्ट्स में कन्वर्ट कर रही हूँ। आप चाहे तो papdichaat सिंपल सी प्लेट में या कटोरी में सर्व कर सकते हैं। तो papdichaat बनाने के लिए एक कप सोक किया हुआ काबुली चना है, चने से मैं बनाऊंगी। आप चाहे तो वाइट वाला मटर जो आता है ना छोले के लिए, chaat के लिए, वो ले सकते हैं। एक कप चने में एक कप पानी, जो कि परफेक्ट जाता है, अच्छा सा थिक बनाएगा। पानी ऐड करने के बाद दो आलू डाले हैं, जिससे इसकी जो ग्रेवी होगी ना वो थोड़ी सी थिक होगी। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप आलू ज़रूर ऐड करें। थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल रही हूँ, ताकि चना हमारा अच्छे से बॉयल हो जाए, तुरंत बॉयल हो जाए और अच्छे से गल के रेडी हो जाए छोला हमारा। तो प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करके मीडियम फ्लेम पे तीन सीटी लगा लेंगे। जब तक चने हमारे बॉयल हो रहे हैं तब तक हम पापड़ी के लिए डो लगा के रेडी कर लेते हैं। तो डो लगाने के लिए हाफ कप मैदा ली हूँ, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा बेकिंग सोडा और थोड़े से अजवाइन को क्रश करके डाल लेंगे। तो मैं मैदे का पापड़ी बना रही हूँ, आप आटे का भी बना सकते हैं, आटे भी ले सकते हैं इस पापड़ी के लिए। तो नॉर्मल पानी से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के सख्त डो लगा के रेडी करेंगे। इस पापड़ी को बनाने के लिए आप चाहे तो हल्का सा गुनगुना पानी भी ले सकते हैं, लेकिन नॉर्मल पानी से भी ये अच्छे से बन जाएगी। इसके ऊपर एक छोटी चम्मच ऑयल डाल लेंगे और डो को सेट होने के लिए रख देंगे। जब तक डो हमारा सेट हो रहा है तब तक ये बगल में हरी मिर्च और जो प्याज दिख रहा है ना, उन्हें बारीक काट लेते हैं। डो हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। तो इस डो को मसल के पहले चिकना कर लेंगे, उसके बाद इसकी लोई बना के रेडी करेंगे। एक लोई मैं बनाई हूँ, एकदम से चिकनी लोई बनाएंगे। और लोई को बेलने के लिए आटे या फिर मैदे का यूज नहीं करेंगे, ऑयल का यूज करेंगे। ऑयल से लोई को बेल के पतली सीट बना के रेडी करेंगे। एकदम से पतली सीट बनाएंगे ताकि हमारी जो पापड़ी बने वो एकदम से क्रिस्पी बने। तो आप देख सकते हैं एकदम पतली सीट बनाएं आप। तो इस सीट को कट करने से पहले थोड़ा सा फोक से होल कर देंगे ताकि जब हम इसे फ्राई करें तो ये पूड़ी टाइप सा फूले नहीं। तो इसलिए फोक से होल ज़रूर करें आप। इसमें होल करने के बाद इसमें हम थोड़ा सा कट लगाएंगे। तो नाइफ़ का यूज कर सकते हैं, मैं ये ग्लास का यूज कर रही हूँ इसे कट लगाने के लिए। नाइफ़ से भी कट किया जा सकता है। तो इसे कट कर लेंगे और कट करने के बाद इसके किनारों को अलग कर लेंगे।
तो हल्के हाथों से किनारों को अलग कर लेंगे और हमारी ये पापड़ी बन के रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं एकदम से परफेक्ट बनी है और एकदम पतली बन के रेडी हुई है। तो पापड़ी को बनाते समय आप इस बात का ध्यान रखें कि एकदम पतली पापड़ी बना के रेडी करें। गैस पे ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका था तो ऑयल में हम चारों पापड़ी को एक साथ डाल देंगे और मीडियम फ्लेम रखेंगे गैस का। एक साथ डाल देंगे क्योंकि ये पूड़ी तो बना नहीं रहे हैं कि फूलने में प्रॉब्लम होगी, इसे हम पापड़ी बना रहे हैं। अगर ये ना फूले तो ही बेटर है। तो इसे पलट पलट के अच्छा सा क्रिस्पी और ब्राउन कर लेंगे, अच्छा कलर आ जाएगा तब इस पापड़ी को हम निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं परफेक्ट कलर आ चुका है, तो इस पापड़ी को हम निकाल लेंगे। ऐसे ही करके हम सारे पापड़ियों को बना के रेडी कर लेंगे। तो मैंने थोड़े से और पापड़ी को बेल लिया था, तो मैं इसे कढ़ाई में डाल ले रही हूँ और इसे भी अलट पलट करके अच्छा सा क्रिस्पी और ब्राउन करके निकाल लेंगे। तो सारे पापड़ियों को ऐसे ही बना के रेडी कर लेते हैं। आप देख सकते हैं सारे पापड़ी हमारे बन के रेडी हो चुके हैं। कितने क्रिस्पी बने हुए हैं, कितने अच्छे से क्रैक हो रहे हैं ये, आप देख सकते हैं। तो चलते हैं शॉर्ट्स बनाने के लिए। तो छोले को बॉईल कर लिया, देख सकते हैं कितने अच्छे से थिक बना हुआ है ये छोला। आलू भी अच्छे से क्रैक हो चुका है, जो आलू डाले थे बॉईल होने के लिए वो अच्छे से क्रैक हो चुका है। तो मैं इसे ग्लास में शॉर्ट्स के रूप में सर्व कर रही हूँ। आप प्लेट या कटोरी में भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन जब हम कुछ नया करने की कोशिश करते हैं ना तो फैमिली वालों को बहुत पसंद आता है। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप भी ऐसे ही शॉर्ट्स बनाएं ग्लास में ही। तो छोले को मैंने डाल लिया है और एक पापड़ी को क्रैक करके डाल लिया। आपको जितनी पापड़ी पसंद हो ना उतना पापड़ी ऐड कर सकते हैं। तो ये वाली लेयर फीकी ना लगे इसलिए हम नमक और मसालों का यूज करेंगे। रेड चिली पाउडर, भुने हुए जीरे का पाउडर, काला नमक, chaat मसाला और सफ़ेद नमक ली हूँ मैं। तो सारे मसालों को थोड़ा थोड़ा सा डाल लेंगे ताकि जो छोला है ना chaat वाला वो फीका ना लगे, इसलिए एक लेयर मसालों की मैं लगा लूँगी थोड़ा थोड़ा करके। उसके बाद प्याज, हरी मिर्च, टमाटर, धनिया का पत्ता जो भी है उन सारे लेयर को मैं लगाऊंगी। तो हर एक लेयर पे थोड़ा सा मसाला ज़रूर डालें आप ताकि लेयर कोई भी फीकी ना लगे। तो ये फेंटी हुई दही है जिसमें नमक और थोड़ा सा चीनी डाल के मैं इसे फेंट ली हूँ, जो कि खट्टा और मीठा दोनों, नमकीन और मीठा फ्लेवर दोनों देगा। दही को ऐड करने के बाद हरी चटनी, हरी चटनी को ऐड कर लेंगे। हरी चटनी को ऐड करने के बाद बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट करें। और मिर्च और प्याज को ऐड करने के बाद थोड़ा सा पापड़ी को मैं और क्रैक करके डाल रही हूँ, क्योंकि मुझे इस chaat में पापड़ी बहुत ज़्यादा पसंद है। और papdichaat है तो थोड़ा ज़्यादा लेयर रहेगा पापड़ी का तभी तो अच्छा लगेगा। तो इसके बाद बारीक कटा हुआ टमाटर, और टमाटर की लेयर फीकी ना लगे इसलिए इसके ऊपर थोड़े से मसाले मैं डाल रही हूँ फिर से। तो इस बात का आप ध्यान रखें लेयर बनाते समय ताकि कोई भी लेयर फीकी ना रखे।
तो नींबू का रस मैं ऐड कर रही हूँ। जैसे कि chaat में इमली की चटनी, मीठी वाली चटनी ऐड की जाती है, लेकिन मुझे इमली बिल्कुल पसंद नहीं है, इसलिए मैं इमली अपने किसी भी रेसिपी में यूज नहीं करती हूँ। और खट्टे फ्लेवर के लिए थोड़ा सा नींबू डाल ली हूँ मैं। फिर से दही की एक और लेयर लगा रही हूँ। लेयर को आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट करें, जैसे लेयर आपको पसंद हो वैसे लगा सकते हैं, थोड़ा सा कम ज़्यादा करके, या फिर एक ही लेयर दही की लगाएं, आपको जैसे पसंद वैसे लगा सकते हैं। थोड़ा सा बारीक सेब डाल रही हूँ मैं, जो कि chaat में बहुत ही अच्छा लगता है। और ये हमारा chaat बन के रेडी हो चुका है। लास्ट में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया का पत्ता आप देख सकते हैं कितने अच्छे से अरेंज हुआ है। और इसके टॉप पे मैं नींबू से थोड़ी सी गार्निशिंग कर दे रही हूँ। आप देख सकते हैं इसके लेयर। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप भी अपनी फैमिली के लिए ये papdichaatshots ज़रूर बनाएं। थोड़ा सा डिफरेंट करने से फैमिली वाले बच्चों सभी को बहुत पसंद आता है। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें shalu simpleme recipes को। Thank you.